प्रस्तुत करते हैं धारावाहिक सरस्वती चंद्र। पिछली कड़ी में आपने सुना, धूर्तलाल नाम का एक धूर्त आदमी लक्ष्मी नंदन के ऑफिस में उनसे मिलता है और अपनी बहन की शादी उनसे करने की इच्छा प्रकट करता है। वो लक्ष्मी नंदन को विश्वास दिलाता है कि उसकी बहन सरस्वती चंद्र को सगी औलाद से भी ज्यादा प्यार करेगी। दोनों की शादी हो जाती है। गुमान अपने पति लक्ष्मी नंदन से कहकर धूर्तलाल को ऑफिस में लगवा देती है। धूर्तलाल गुमान को संतान पैदा करने की सलाह देता है, जिससे लक्ष्मी नंदन की संपत्ति को हथियाया जा सके। बाद में गुमान एक बेटे को जन्म देती है, जिसका नाम धननंदन रखा जाता है। सरस्वती चंद्र सौतेली मां के व्यवहार से दुखी हो जाता है। रत्नगिरी का मंत्री विद्याचतुर बंबई आकर लक्ष्मी नंदन से मिलता है और सरस्वती चंद्र के साथ अपनी बड़ी लड़की कुमुद सुंदरी की शादी तय कर देता है। एक दिन कुमुद सुंदरी का एक पत्र सरस्वती चंद्र को मिलता है तो वो बहुत खुश होता है। तो आइए सुनते हैं इससे आगे धारावाहिक सरस्वती चंद्र की तीसरी कड़ी में।
देखो चंद्रकांत, इस पत्र को देखो।
किसके नाम है ये पत्र? किसने लिखा है?
भाई आया तो मेरे नाम से है, अब किसने लिखा है ये तो खुद ही पढ़कर जान लो।
हम्म, लाओ मुझे दो।
आ, ये लो।
हाँ। हम्म, पत्र के आरंभ में मेरे चंद्र और अंत में आपकी कुमुद लिखा है। अ, सरस्वती, ये कुमुद कौन है?
हम्म, रत्नगिरी के मंत्री विद्या चतुर की बड़ी लड़की है ये।
ओ,
पूरा नाम है कुमुद सुंदरी।
इस तरह के पत्र तो एक दूसरे को प्रेम करने वाले ही लिखते हैं। क्या तुम्हारा कुमुद से प्रेम प्रसंग चल रहा है?
चंद्र, दादी माँ ने इस लड़की से मेरा विवाह निश्चित कर दिया है।
<laughs> सच?
और नहीं तो क्या झूठ?
<laughs> भाई, किसी ने सच ही कहा है कि बड़े लोगों का भाग्य बड़ा ही होता है। किस दिन निश्चित हुआ है विवाह तुम्हारा?
अभी दिन तारीख तय नहीं हुई है, लेकिन जल्दी ही होने की संभावना है।
हम्म। <laughs> भाई, इस संबंध के निश्चित होने के लिए ईश्वर का आभार मानना चाहिए तुम्हें।
तू अब भी जैसे का तैसा ही रहा चंद्रकांत। ये अंग्रेजी शिक्षा का ही परिणाम है जो तूने स्त्री में ही संसार को समाप्त कर दिया। अरे पुरुषार्थ की पूर्णता स्त्री में नहीं होती चंद्रकांत।
<laughs> तेरे जैसे रसिक के मुंह से वैराग्य का यह उपदेश मेरी समझ में तो आया नहीं सरस्वती चंद्र। क्या तेरे लिए इस पत्र का कोई मूल्य नहीं है?
है क्यों नहीं? मैंने माना कि स्त्री अपने आप में सत्य है, किंतु इस जीवन में स्त्री के अलावा भी बहुत कुछ है।
हाँ,
फिर स्त्री में ही भाग्य की पूर्णता कैसे मानी जा सकती है?
मेरी तो समझ में नहीं आता कि स्त्री प्रेम के प्रति इतने शुष्क विचार रखने पर भी तुम विवाह के लिए कैसे राजी हो गए?
मेरे विचार में तो मनुष्य के जीवन के लिए स्त्री की कोई आवश्यकता ही नहीं है। विवाह तो समस्त जीवन के लिए एक बंधन है, बंधन।
हम्म,
इस बंधन से मुक्त रहने पर ही वैराग्य की संपत्ति प्राप्त होती है। मुझे तो इसी संपत्ति की आवश्यकता है।
तो क्या जीवन में प्रेम का कोई अर्थ नहीं है?
है, जरूर है, लेकिन मानसिक प्रेम ही मनुष्य के लिए अच्छा होता है चंद्र।
तब तो तुम्हें विवाह के लिए कभी सहमति नहीं देनी चाहिए थी।
हाँ, इतना होने पर भी मैंने विवाह करना इसलिए मान लिया क्योंकि दादी माँ ऐसा ही चाहती थी, और तुम तो जानते हो चंद्र, मैं उनके उत्साह को भंग नहीं करना चाहता था।
हम्म, सरस्वती, वजह कोई भी रही हो, मुझे तो इस बात की प्रसन्नता है कि कि तुमने विवाह करना स्वीकार कर लिया है। <laughs> भाभी घर में आ जाएगी तो समझोगे तुम स्त्री प्रेम का सत्य।
समय बड़ा बलवान होता है चंद्रकांत। समय के गर्भ में क्या छिपा है ये अभी से जान पाना असंभव है।
मनुष्य का पुरुषार्थ समय की दिशा को बदलने की क्षमता रखता है सरस्वती, और पुरुषार्थ ही मनुष्य का भाग्य लिखता है। तुम ही तो अक्सर ऐसा कहा करते हो।
<laughs> चंद्र, अभी से इस पर बहस करने से क्या लाभ?
हाँ
जब समय आएगा तो देखा जाएगा। <laughs> चलो घर चलते हैं।
हाँ, आओ चलो। हाँ।
प्रणाम पिताजी, मुझे आशीर्वाद दीजिए।
जीते रहो बेटा। क्या बात है सरस्वती, आज बहुत खुश नजर आ रहा है।
<laughs> खुश होने की बात तो है ही पिताजी, आपके आशीर्वाद से आज मैं एमए की परीक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हो गया हूँ।
अरे शाबाश बेटा, शाबाश। मुझे तुझ पर गर्व है बेटा, तूने समाज में मेरा मस्तक ऊंचा कर दिखाया। अच्छा ये बता, आगे तेरी क्या इच्छा है?
हम्म। पिताजी, मेरी इच्छा कानून की पढ़ाई करने की है।
ये तो बहुत अच्छा विचार है बेटा। अच्छा सरस्वती, तू कहे तो मैं बंबई के बाहर किसी लॉ फैकल्टी में दाखिले की व्यवस्था करूं?
हम्म। नहीं पिताजी, मैं आपसे दूर नहीं रह सकता। मैं बंबई में रहकर ही आगे की पढ़ाई जारी रखना चाहता हूँ।
अच्छा ठीक है, ठीक है, मैं तेरे दाखिले की व्यवस्था करता हूँ।
जी पिताजी।
देख रहे हो भैया, उस बुढ़िया ने सरस्वती चंद्र का विवाह इतने बड़े घर में तय कर दिया।
हम्म
मेरा बेटा धननंदन तो उसे फूटी आंख भी नहीं सुहाता।
हम्म ये समस्या तो बहुत ही गंभीर है बहना।
ऐसा कहने से काम नहीं चलेगा भैया, कुछ करो।
अरे हाँ हाँ, कुछ तो करना ही होगा।
हम्म,
तुम एक काम करो,
क्या भैया?
सरस्वती चंद्र के नाम कुमुद के पत्र तो आते ही रहते हैं, और ये बात अभी जीजाजी तो जानते नहीं हैं।
हम्म, हाँ हाँ भैया, ये तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा।
बस इसी पर हमारी सारी योजना टिकी है।
हम्म,
इस योजना पर काम तो तुझे ही करना पड़ेगा बहना।
तुम योजना समझाओ भैया, मैं अपने धननंदन को इस घर और व्यापार का इकलौता वारिस बनाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूं।
हम्म, तुम सरस्वती चंद्र की मेज की दराज से कुमुद का लिखा पत्र चुरा लो।
हम्म, क्या अ, अ, मुझे चोरी करनी पड़ेगी भैया?
हाँ, इसके बिना हमारी योजना पूरी नहीं हो सकती बहना।
ओह,
हाथ पर हाथ धरे बैठे रहने से कुछ नहीं होने वाला। तो बस ये बता कि तू पत्र चुराने का काम करने को तैयार है या नहीं, बता।
अ, ठीक है, मैं तैयार हूं, तुम आगे की योजना समझाओ।
हम्म हम्म तो सुन, तू वो पत्र जीजाजी को दिखा।
हाँ, हम्म,
रोने धोने का नाटक करके सरस्वती चंद्र और कुमुद के खिलाफ खूब नमक मिर्च लगाकर उन्हें भड़का। अगर तू ऐसा करने में कामयाब हो गई तो समझ कि तेरा रास्ता साफ है।
अरे वाह भैया वाह, <laughs> कितनी सुंदर युक्ति सुझाई है।
<laughs> हम्म
अब देखना भैया इस गुमान का कमाल।
हम्म हाँ, तभी तो मेरा नाम है धूर्तलाल। <laughs>
<laughs> सरस्वती, आजकल तो तेरे मन में लड्डू फूट रहे होंगे।
हम्म,
<laughs> तुम्हारे विवाह का दिन निकट जो आ रहा है।
तो क्या ये लड्डू तुझे भी खाने के लिए दे दूं? <laughs>
<laughs> तुम ऐसा करो दोस्त कि इन लड्डुओं को संभाल कर रख लो, भाभी आएगी तो उसे खिला देना।
हम्म?
<laughs> अच्छा मित्र, विवाह के बाद रहोगे कहाँ? क्या अपने पिताजी के पास?
नहीं चंद्र, उस घर में माँ और कुमुद के बीच तो बिल्कुल भी नहीं बनेगी। दोनों के बीच रोज रोज झगड़ा हो, इससे तो अच्छा है कि अलग ही रहा जाए।
तो क्या बलकेश्वर की पहाड़ियों पर बने बंगले में रहने का विचार है तुम्हारा?
हाँ चंद्र, वहां पर हमारे तीन बंगले हैं।
हाँ।
उनमें से एक बंगला पिताजी ने पहले ही मेरे रहने के लिए दे रखा है।
उस बंगले की साज सज्जा भी तो करवानी पड़ेगी। बिना साज सज्जा के भाभी को वहां ले जाओगे तो क्या वो नाराज नहीं होंगी?
ये तो कभी का हो चुका है चंद्रकांत, पूरे छह हजार रुपए लगे हैं।
हम्म।
इसके अलावा कुमुद का एक बड़ा चित्र भी हाथी दांत के फ्रेम में जड़वाया है मैंने।
<laughs> अच्छा दोस्त, विवाह के बाद भाभी को मुंह दिखाई में क्या दोगे?
बंबई के सबसे बड़े जौहरी को हीरे की अंगूठी बनाने के लिए कहा है। एक दो दिन में जौहरी खुद आकर दे जाएगा।
इन सब में तो दस पंद्रह हजार रुपए खर्च हो गए होंगे। क्या पिताजी से रुपए लिए थे?
<laughs> नहीं दोस्त, माँ के जो गहने और धन पिताजी ने मुझे दिया था ना, उसी में से थोड़ा बहुत खर्च किया है।
लेकिन वो धन तो तुम हमेशा देश की उन्नति में लगाना चाहते थे, क्या इरादा बदल दिया है?
चंद्र, इच्छा तो मेरी यही थी कि ऐसा करके गुप्त रूप से देश सेवा करूं। सांसारिक अनुभव और ईश्वर की खोज में तीन चार साल बिताकर वापस आऊं और लोक कल्याण के लिए स्थायी प्रयत्न करूं।
सरस्वती, फिर क्या सोचकर तुमने अपनी इस इच्छा को त्याग दिया?
चंद्र, मुझे लगा कि मेरे ऐसा करने से पिताजी को दुख पहुंचेगा। मैं पिताजी के दुख को नहीं देख सकता, इसी वजह से मुझे अपनी इच्छा का त्याग करना पड़ा।
धन्य हो मित्र तुम, धन्य हो। पिता की इच्छा के आगे अपनी इच्छा को तुच्छ समझने वाला दूसरा कोई नहीं होगा। धन्य हो तुम।
गुमान, क्या सरस्वती चंद्र आ गया?
हम्म, वो तो कभी का आ चुका है।
अरे भाई, उसने कुछ खाया पिया कि नहीं?
सरस्वती चंद्र की बहुत चिंता रहती है आपको,
<laughs> अरे भाई, क्यों ना करूं उसकी चिंता। चंद्र लक्ष्मी की इकलौती निशानी है वो।
लेकिन उसे आपकी तनिक भी चिंता नहीं रहती। आपके आने से पहले ही वो खा भी चुका है, आपका इंतजार तक नहीं किया।
अरे भाई, लड़का है, भूख लगी होगी सो खा लिया होगा।
हम्म,
अब इसमें <laughs> गिला शिकवा करने की क्या जरूरत है?
आप तो उसकी ओर से आंखें मूंदे हुए हैं। देखिए, इतना भी स्नेह उचित नहीं कि लड़का हाथ से निकल जाए।
क्या सरस्वती चंद्र ने कुछ अनुचित किया है?
अब मेरे कहने से तो आपको यही लगेगा कि मैं उसके विरुद्ध आपके कान भर रही हूं।
अरे नहीं नहीं नहीं, हाँ ये ठीक है कि तुमने उसे जन्म नहीं दिया है, पर माँ तो तुम भी हो उसकी।
हम्म,
भला एक माँ अपने बेटे के खिलाफ ऐसा क्यों करेगी? बताओ तो सही, आखिर क्या किया है उसने?
सरस्वती चंद्र कुमुद को पत्र भेजता रहता है और कुमुद के पत्र भी उसके लिए आते रहते हैं।
क्या?
कुमुद तो विवाह होने से पहले ही इस घर की बहू बन गई।
हाय हाय, क्या जमाना आ गया है।
अच्छा, तुम्हें कैसे पता चला ये सब? क्या तुम उसकी जासूसी करती रहती हो?
क्या मैं पहले से ही जानती थी कि सारा दोष मुझ पर ही आएगा।
अरे अरे गुमान,
अगर आप विश्वास नहीं दिलाते तो ये बात कभी अपने मुंह से नहीं निकालती।
ओहो, अब
भगवान सब देख रहा है, अब वही मुझे इस दोष से मुक्ति दिलाएगा।
अरे गुमान गुमान, अरे मत रो गुमान, चुप हो जा। मैं मैं तुम्हें दोष नहीं दे रहा हूं।
रहने दीजिए, रहने दीजिए, सफाई देने की कोई जरूरत नहीं।
ओफो,
पहले जासूसी करने का आरोप लगा दिया, मुझे पुचकार रहे हैं।
अब
आपको विश्वास नहीं है तो ये लीजिए, ये कुमुद का भेजा पत्र, ये पढ़ लीजिए। शायद इसे पढ़कर आपकी बंद आंखें खुल जाए।
ये ये पत्र तुम्हारे पास कहां से आया?
अरे आता कहां से, डाकिया दे गया था, मैंने अपना समझकर खोल लिया। तब पता चला कि सरस्वती चंद्र और कुमुद के बीच कैसे खिचड़ी पक रही है।
अच्छा ठीक है ठीक है, अब ये रोना धोना बंद करो और सीधे मुंह मुझसे बात करो।
बस आपका सारा जोर मुझ अबला पर ही चलता है।
ओ
सरस्वती चंद्र से भी कभी कुछ पूछा है कि वो दोनों हाथों से आपके खून पसीने की गाड़ी कमाई क्यों लुटा रहा है? अगर वो ऐसा ही करता रहा तो एक दिन धननंदन और मैं सड़क पर भीख मांगते नजर आएंगे। हाँ,
गुमान गुमान, सरस्वती चंद्र फिजूल खर्च नहीं कर रहा है। अरे तुम्हें किसी ने भरमाया होगा। अब देखो, ये तुम रोना बंद कर रही हो या मैं निकल जाऊं घर से?
अगर आपको मेरे रोने से कष्ट है तो लीजिए, मैं चुप हो जाती हूँ। आपको बहुत विश्वास है ना अपने सरस्वती चंद्र पर, तो जाकर उसी से पूछिए, क्या उसने कुमुद के लिए पांच हजार रुपए की हीरे की अंगूठी नहीं बनवाई है?
क्या
और ये भी पूछिए कि वो अपने बंगले पर बेतहाशा धन नहीं खर्च कर रहा है क्या?
सरस्वती चंद्र ये सब कर रहा है और मुझे खबर तक नहीं?
जी।
अब लेकिन गुमान, मुझे तो अब भी विश्वास नहीं हो रहा।
अरे विश्वास तो तब होगा जब आप भी मेरे साथ हाथ में कटोरा लेकर भीख मांग रहे होंगे।
गुमान,
अरे इतना अधिक पानी निकालने पर तो कुआं भी चंद दिनों में सूख जाता है। मुझे तो अपने धन नंदन के भविष्य की चिंता हो रही है, क्या होगा उसका?
गुमान, गुमान, अगर ये सब सच है तो सरस्वती चंद्र मेरे क्रोध से नहीं बच सकता। लेकिन सच नहीं हुआ तो?
मुझे धक्के मारकर बंगले से निकाल दीजिएगा, मैं आ तक नहीं करूंगी। हाँ देखिए जी, आप सरस्वती चंद्र से थोड़ा सख्ती से पेश आइए। नरमी को वो आपकी कमजोरी भी समझ सकता है। शायद आज तक वो यही समझता रहा है।
मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है। मैं खुद समझ लूंगा कि मुझे किस तरह पेश आना है, नरमी से या गर्मी से।
सरस्वती,
हाँ दादी माँ।
बेटा आजकल मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता। कुमुद इस घर में दुल्हन बनकर आ जाए तो चैन से मर सकूंगी।
दादी ऐसा क्यों कहती हो? अभी तो आपको अपने पड़पोते को गोद में खिलाना है, <laughs> फिर उसकी शादी करनी है।
बेटा, अब मनुष्यों की उम्र इतनी अधिक नहीं होती। मैं तो फिर भी खुशकिस्मत हूँ कि पोते की बहू देखने का अवसर मिल रहा है। बेटा, तेरे प्रति गुमान का सौतेला व्यवहार देखकर मेरा तो दिल भर आता है। जाने तू कैसे सह लेता है इतना सब कुछ।
अब मुझे माँ से कोई शिकायत नहीं है दादी। भगवान राम तक को सौतेली माँ के कारण चौदह वर्ष तक जंगलों में भटकना पड़ा था। उनके कष्ट के आगे मेरा कष्ट तो तुच्छ है।
बेटा, तेरी सहन शक्ति अपार है। गुमान तेरी इस भावना को समझ पाती तो कितना अच्छा होता। वो तो हमेशा लक्ष्मी नंदन को तेरे खिलाफ भड़काती रहती है।
पिताजी को वास्तविकता का ज्ञान है दादी। वैसे भी माँ को ऐसा करने से सुख मिलता है तो ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
मेरा क्या भरोसा सरस्वती, आज हूं तो कल नहीं।
दादी।
अच्छा सुन बेटा, मेरे पास एक लाख रुपया है।
हाँ,
उन रुपयों पर इस घर में किसी का अधिकार नहीं। मैं जिसे चाहे दूं, मुझसे कोई नहीं पूछेगा।
तो आप ये रुपए किसे देना चाहती हैं दादी माँ? धननंदन को?
अरे बुद्धू, ये रुपया मैं तुझे देना चाहती हूँ।
हाँ?
मैं चाहती हूँ कि ये रुपए तेरे नाम से बैंक में जमा करवा दूं। तू जैसा चाहे इसका इस्तेमाल कर।
अब नहीं दादी, मैं इन रुपयों को हाथ भी नहीं लगाऊंगा।
लेकिन क्यों बेटा, इसमें तुझे क्या ऐतराज हो सकता है?
दादी, अभी आपने ही तो बताया कि माँ पिताजी के कान भरती रहती है। इतने रुपए मेरे खाते में जमा होने से माँ इस बंगले में कोहराम मचा देगी, पिताजी भी क्रोध करेंगे। इससे तो अच्छा है कि आप सारे रुपए माँ या धननंदन को दे दो, इससे वो भी खुश होंगी।
बस बस रहने दे, नहीं चाहिए तेरी सलाह। धन नंदन के नाम वसीयत करनी होती तो तुझसे क्यों कहती?
देख, अगर तूने मेरा धन ठुकराया तो मैं उसे धर्मार्थ कार्यों में लगा दूँगी। हाँ।
<laughs> ये तो बहुत ही अच्छा होगा दादी माँ, इससे दरिद्रों का भी कल्याण होगा। दादी, आपको खांसी हो गई है, अब डॉक्टर से दवाई क्यों नहीं लेती आप?
अरे बेटा, ये तो बुढ़ापे की खांसी है। अब तो ये चिता के साथ ही दूर होगी।
नहीं दादी, मैं डॉक्टर को लेकर आता हूँ, आपको दवाई लेनी ही पड़ेगी।
आपने मुझे याद किया दादी माँ?
हाँ चंद्रकांत बेटा, तू सरस्वती का सबसे गहरा दोस्त और शुभ चिंतक है।
जी
मुझे तुझी से बात करनी है।
दादी माँ, आपने मुझे इस योग्य समझा, ये आपका बड़प्पन है। मैं आपके विश्वास की रक्षा अपने प्राण देकर भी करूंगा दादी माँ।
देख बेटा, बात जरा गोपनीय है।
दादी माँ, आप मुझ पर पूर्ण विश्वास कर सकती हैं। सरस्वती चंद्र के हाथों मेरा सदा ही हित होता आया है। अवसर मिलने पर मैं भी उसके काम आऊंगा।
बेटा, मैं अपने एक लाख रुपए सरस्वती के नाम करना चाहती हूँ, लेकिन वो बुद्धू लेने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है।
जी जी।
मैं बड़ी उलझन में हूँ बेटा कि उसे किस तरह मनाऊं। क्या तू मेरी कोई मदद कर सकता है बेटा?
सरस्वती चंद्र को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ दादी माँ। वो जरा जिद्दी है, जिस जिद पर अड़ गया उस पर अड़ा ही रहता है, टस से मस नहीं होता।
हाँ बेटा, तू ही कोई रास्ता निकालना बेटा। मैं तो उसके भविष्य को लेकर सदा ही चिंतित रहती हूँ।
दादी माँ, सरस्वती चंद्र शुरू से वैराग्य की बात करता रहा है, किंतु कुमुद से विवाह निश्चित होने के बाद उसमें परिवर्तन आया है। अब वो कुमुद की कल्पनाओं में खोया रहता है।
कल को जब वो गृहस्थ जीवन में प्रवेश करेगा तो उसे इस धन की आवश्यकता पड़ेगी।
जी
कोई ऐसा उपाय कर बेटा कि मेरे मरने के बाद संकट के समय ये धन सरस्वती के काम आ सके।
दादी माँ, इसका एकमात्र रास्ता यही है कि आप अपनी जायदाद किसी विश्वास पात्र आदमी के नाम करके उसे उसका प्रबंधक बना दें। साथ ही यह उल्लेख भी कर दें कि उसके मरने के बाद उस पर सरस्वती चंद्र और उसकी पत्नी का अधिकार रहेगा।
हम्म, हाँ, यही सलाह हमारे वकील ने भी दी थी।
जी।
लेकिन बेटा, समस्या ये है कि जायदाद का प्रबंधक किसे घोषित करूं?
दादी माँ, ये फैसला तो आपको ही करना होगा। आदमी पूरे विश्वास का होना चाहिए।
हाँ, मेरी नज़र में तू सबसे उपयुक्त पात्र है बेटा।
अ, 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 मैं
हाँ बेटा, तू, तुझे तो कोई ऐतराज नहीं है ना?
बाहरी आदमी पर इतना विश्वास करना ठीक नहीं होगा दादी माँ।
जब घर के लोग मेरे सरस्वती के खिलाफ षड्यंत्र रचने में लगे हों तो बेटा बाहरी आदमी पर ही विश्वास करना पड़ता है। फिर तू इतना बाहरी भी नहीं है।
हाँ,
तू मेरे सरस्वती का सबसे करीबी दोस्त है।
जी।
बोल बेटा, क्या तू इस जिम्मेदारी को उठाने के लिए तैयार है?
अपने प्रति आपका इतना विश्वास देखकर मना करने का साहस मुझमें नहीं है दादी माँ, लेकिन एक समस्या है।
समस्या?
जी।
कैसी समस्या बेटा?
दादी माँ, जब सरस्वती चंद्र को इस बात का पता चलेगा तो तो वो स्वाभाविक रूप से नाराज हो जाएगा, दोस्ती भी तोड़ सकता है। ऐसे में मैं अपने मित्र धर्म का पालन कैसे कर पाऊंगा दादी माँ?
अरे बेटा, सरस्वती को बताने की जरूरत ही क्या है? जब उसे धन की आवश्यकता हो तभी उस पर यह रहस्य प्रकट करना।
हम्म। ठीक है दादी माँ, जैसा आप कहेंगी मैं वैसा ही करूंगा।
अच्छा बेटा, वकील से मैंने दस्तावेज तैयार करवा लिए हैं।
जी।
तू जाकर लक्ष्मी नंदन को तो बुला ला, वो अपने कमरे में ही होगा।
क्या इसमें उनकी भी जरूरत पड़ेगी दादी माँ?
हाँ बेटा, उसे गवाह के रूप में इस दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने पड़ेंगे।
ओ, अ, अभी बुला कर लाता हूँ दादी माँ, अभी लाता हूँ।
हाँ बेटा, हाँ। चंद्रकांत से अधिक विश्वसनीय मुझे कोई दूसरा मिल ही नहीं सकता था। लोभ और स्वार्थ तो इसे छू भी नहीं गया है। सदा निस्वार्थ भाव से इस परिवार के काम आता रहता है। ईमानदार तो इतना है कि लाखों रुपया सामने पड़ा हो, मजाल है जो एक रुपया भी कम हो जाए। हाँ, सरस्वती का धन चंद्रकांत को सौंप कर मैंने अपना कर्तव्य निभा दिया। अब मेरे मन का बोझ हल्का हो गया, सरस्वती का भविष्य भी बन गया।
माँ, माँ, क्या आपने मुझे बुलाया?
हाँ बेटा। हाँ बेटा लक्ष्मी, बेटा जरा इस दस्तावेज पर हस्ताक्षर तो कर दे।
हस्ताक्षर? ये ये कैसे दस्तावेज है माँ? क्या लिखा है इसमें?
ये दस्तावेज मेरी जायदाद का वसीयतनामा है। मैंने अपनी इस जायदाद को सरस्वती के नाम करते हुए इसका प्रबंधक नियुक्त कर दिया है।
क्या?
अब सोच मत बेटा, दस्तावेज पर हस्ताक्षर कर दे।
माँ, माँ, आपने मुझसे सलाह लिए बिना ही आपने वसीयत कर दी। आपको अपने दूसरे पोते धननंदन का भी ख्याल करना चाहिए था।
देख बेटा, मैंने तुझे उपदेश देने के लिए यहाँ नहीं बुलाया है। इस दस्तावेज पर हस्ताक्षर कर और जा यहाँ से।
माँ, हस्ताक्षर करने से पहले मुझे पता तो चले कि जायदाद का प्रबंधक किसे नियुक्त किया गया है।
चंद्रकांत को।
क्या?
अभी आप सुन रहे थे गुजराती साहित्य के प्रसिद्ध साहित्यकार Govardhanram Tripathi की प्रसिद्ध पुस्तक सरस्वती चंद्र पर आधारित रेडियो धारावाहिक सरस्वती चंद्र की तीसरी कड़ी। निर्देशिका थी Seema Sharda, रेडियो रूपांतरकार Sudhanshu Gupta, ध्वनि मुद्रण Jaswant Singh. भाग लेने वाले कलाकार थे Kedarnath, Rajesh Kamboj, VP Kalra, Manoj Bhatnagar, Dinesh Verma, Lalit, Lokesh, Neeraj Sharma, Amitabh Verma, Tahseem, Rajneesh Kumar Sharma, Manju Maini, Geeta Verma, Sarita Bhatia, Sadiya, Deepa Roy और Harsh Bala.